इंडियन टेस्टी रेसिपीज में आपका फिर एक बार स्वागत करती हूँ आज हम बनाने जा रहे हैं होटेल जैसी अंडा बुर्जी अंडा बुर्जी बनाने के लिए हमने तीन मीडियम साइस की प्यास ली है जिसे हमने लंबा-लंबा काट लिया है तीन हरी मिर्च है जिसे हमने काट लिया है एक टमाटर है तीन अंडे देर टेबल स्पून तेल है थोड़ा सा हरा धनिया है वन फोथ टी स्पून लाल मिर्ची पौडर है वन फोथ टी स्पून हल्दी पौडर है और आधा छोटी चम्मच नमक है सबसे पहले है पैन में हम तेल डालेंगे तेल गरम होने के बाद उसमें हम प्यास डालेंगे हमारा तेल अभी गरम हो चुका है हम उसमें प्यास एड़ कर देते हैं भी प्यास एड़ करने के बाद गैस का फ्लेम कम कर दे और धीमी आज पर 15 से 20 मिनिट तक प्यास को सौफ्ट होने तक भूने 15-20 मिनिट तक बिच बिच में प्यास को हिलाते रहे गैस का फ्लेम बिल्कुल हाय न करे 15 मिनिट में हमारी प्यास 15 मिनिट में पूरी सौफ्ट हो चुकी है बिल्कुल अब हम इसमें नमक एड़ करेंगे हरी मिर्च लाल मिर्च पॉडर, हल्दी पॉडर और टमाटर एड़ कर देंगे और पाँच मिनिट तक अब इसे हाई फ्लेम पर बूनेंगे जब तक के टमाटर सॉफ्ट ना हो जाए पाँच मिनिट हो चुके है, टमाटर सॉफ्ट हो चुके है अब हम इसमें अंडे डाल देंगे तीनों अंडे हम इसमें डाल रहे है गैस का फ्लेम अब हाई रखे और अंडों को अच्छी तरह से इसमें मिक्स कर ले और हाई फ्लेम पर ही दस मिनिट तक इसे अच्छी तरह से बून ले अंडे कच्छे न रहने पाए इसलिए इसे दस मिनिट तक अच्छी तरह से बूने प्यास टमाटर अंडे सब अच्छी तरह से मिक्स हो जाए दस मिनिट हो चुके है हमारी अंडा बुर्जी बिल्कुल तयार है आप सिर्विस में हमें हरा धनिया एट करना है हरा धनिया मिला कर इसे फिर एक बार मिक्स कर ले हमारी होटेल जैसी अंडा बुर्जी बनकर बिल्कुल तयार है अगर अंडा बुर्जी की रेसिपी आपको पसंद आई तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले